Hey guys, welcome back to our YouTube channel BlackGown. दोस्तों, आज की वीडियो में हम order 1 के बारे में पढ़ेंगे, जो कि डील करता है पार्टीज टू अ सूट, जो कि किसी भी सूट का फर्स्ट एसेंशियल है। तो दोस्तों, order 1 का रूल 1 बताता है कि कब प्लेंटिफ्स हैं उनको एक साथ ज्वाइन किया जा सकता है। तो इसमें कहा है कि सारे लोगों को एज अ प्लेंटिफ एक सूट में ज्वाइन किया जा सकता है अगर उन्होंने जो रिलीफ क्लेम की है वो सेम एक्ट या सेम ट्रांजैक्शन की वजह से अराइज हो रही है, और वो जो पर्सन है अगर वो अलग-अलग सूट फाइल करते हैं तो एक कॉमन क्वेश्चन ऑफ लॉ या फैक्ट अराइज होगा। तो ऐसी कंडीशन में उन लोगों को एक साथ ज्वाइन करके एक सूट में एज अ प्लेंटिफ कर दिया जाएगा। दोस्तों, order 1 में एक बात याद रखनी है कि इसमें दोनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। पहला, जो रिलीफ है वो सेम एक्ट या ट्रांजैक्शन की वजह से ही अराइज होना चाहिए, और दूसरा, अगर सेपरेट सूट लाया जाए तो एक कॉमन क्वेश्चन ऑफ लॉ या फैक्ट अराइज होना चाहिए। अगर ये दोनों कंडीशन फुलफिल होती हैं तभी जो प्लेंटिफ्स हैं उनको एक सूट में ज्वाइन किया जाएगा। दोस्तों, इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। एक ए नाम का बंदा है, वो बी और सी के साथ एक एग्रीमेंट में एंटर करता है और उसमें कहता है कि वो 100 टिन्स ऑफ ऑयल जो है उनको सेल करेगा, लेकिन बाद में वो ये गुड्स डिलीवर करने से रिफ्यूज़ कर देता है। तो यहाँ पे बी और सी दोनों के पास राइट टू रिकवर डैमेज है और जो एक्ट है वो सेम ट्रांजैक्शन से अराइज हुआ है, जो कि ब्रीच ऑफ एग्रीमेंट है। तो यहाँ पे बी और सी जो हैं उनको एज अ प्लेंटिफ एक साथ ज्वाइन कर दिया जाएगा एक सूट में। और एक और एग्जांपल लेते हैं। ए एग्रीमेंट करता है बी के साथ कि वो 100 टिन्स ऑफ ऑयल जो है बी को सेल करेगा एक पर्टिकुलर रेट पे। अगले दिन वो सी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करता है, सेम प्राइस पे वो सेम क्वांटिटी के जो ऑयल है वो सी को भी सेल करेगा। यहाँ बी और सी के साथ अलग-अलग टाइम पे कॉन्ट्रैक्ट किया गया है, तो यहाँ पे जो है सेम एक्ट या सेम ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है, तो यहाँ पे बी और सी हैं उनको एज अ प्लेंटिफ ज्वाइन नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों, पहले एग्जाम्पल में हमने देखा कि ए जो है बी और सी के साथ जॉइंटली एग्रीमेंट में एंटर होता है, तो यहाँ पे सेम एक्ट या सेम ट्रांजैक्शन भी अराइज हो रहा है और कॉमन क्वेश्चन ऑफ लॉ भी है, इसीलिए बी और सी को एक सूट में एज अ प्लेंटिफ ज्वाइन कर दिया जाएगा। लेकिन दूसरे एग्जाम्पल में हमने देखा कि ए जो है बी और सी के साथ अलग-अलग कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो यहाँ पे सेम एक्ट या ट्रांजैक्शन अराइज नहीं हो रहा है, इसलिए यहाँ पे बी और सी को एक साथ एक सूट में प्लेंटिफ की तरह ज्वाइन नहीं किया जाएगा। श्रीमती मोनोमयी बर्मानी वर्सेस उपेश्वरी बर्मानी के केस में कोर्ट ने कहा था कि अगर कोई पार्टी नेसेसरी पार्टी क्यों ना हो, अगर वो नॉन इंटरेस्टेड पार्टीज है तो उनको इम्प्लीट करने की ज़रूरत नहीं है सूट में। रूल टू बात करता है power of court to order separate trials. अगर कोर्ट को लगता है कि कोई जॉइंडर ऑफ प्लेंटिफ में से ट्रायल को एम्बेरस या डिले कर रहा है तो कोर्ट जो है प्लेंटिफ को ऑप्शन देगा इलेक्शन करने के लिए, या फिर कोर्ट खुद ही ऑर्डर ऑफ सेपरेट ट्रायल दे देगा, या फिर कोर्ट कोई ऐसे ऑर्डर दे सकता है जो उसको ठीक लगे। दोस्तों, रूल वन में हमने पढ़ा कि किन लोगों को एज अ प्लेंटिफ एक साथ ज्वाइन किया जा सकता है। रूल थ्री में हम पढ़ेंगे कि एज अ डिफेंडेंट किन लोगों को एक साथ ज्वाइन किया जा सकता है। तो रूल थ्री कहता है कि उन सारे लोगों को एज अ डिफेंडेंट एक सूट में ज्वाइन किया जा सकता है अगर वो ये दो कंडीशन फुलफिल कर दें। पहला, जो भी राइट टू रिलीफ उनके अगेंस्ट में क्लेम किया गया है वो सेम एक्ट या सेम ट्रांजैक्शन की वजह से अराइज हो रहा है, और दूसरी कंडीशन कि अगर उनके अगेंस्ट में सेपरेट सूट फाइल किया जाए तो उनके अगेंस्ट में जो सूट होगा उसमें कॉमन क्वेश्चन ऑफ लॉ या फैक्ट अराइज होगा। तो अगर ये दोनों कंडीशन फुलफिल हो रही हैं तो फिर जो डिफेंडेंट्स हैं उनको एक सूट में ज्वाइन कर दिया जाएगा। रूल थ्री और रूल वन का जो प्राइमरी ऑब्जेक्ट है वो अवॉइड करना है मल्टीप्लिसिटी ऑफ प्रोसीडिंग्स को और अननेसेसरी एक्सपेंसेस को। चलिए रूल थ्री को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। एक बस और कार के बीच में एक्सीडेंट हो जाता है। बस जो है बी को बिलोंग करती है और कार जो है सी को बिलोंग करती है। एक्सीडेंट की वजह से एक ए नाम का बंदा जो कि वहाँ से गुजर रहा होता है उसको चोट लग जाती है। तो यहाँ पे ए जो है वो बी और सी के खिलाफ सूट फाइल कर सकता है डैमेज फॉर इंजरीज के लिए जो कि बी और सी की नेग्लिजेंस की वजह से उसको हुई है। तो यहाँ पे बी और सी को एज अ डिफेंडेंट एक ही सूट में ज्वाइन कर दिया जाएगा। अगर प्लेंटिफ को कभी डाउट होता है, उसे ये नहीं समझ आता कि उसको अपने जो डैमेजेस हैं वो किससे क्लेम करना चाहिए, किसको डिफेंडेंट बनाना चाहिए, वो दो या दो से ज़्यादा लोगों में कंफ्यूज है, तो वो उन सब लोगों को एज अ डिफेंडेंट एक सूट में ज्वाइन कर सकता है। मोहम्मद फारूक वर्सेस डिस्ट्रिक्ट जज इलाहाबाद के केस में कोर्ट ने कहा था कि कोई एलिगेशन या कॉज ऑफ एक्शन नहीं है किसी डिफेंडेंट के ऊपर, तो सिर्फ इस वजह से कि प्लेंटिफ को ऐसा लगता है कि वो आ, उस डिफेंडेंट की वजह से उसके कोई जो राइट हैं वो अफेक्ट हो रहे हैं, सिर्फ इस बेसिस पे वो डिफेंडेंट को जो है इम्प्लीड नहीं कर सकता है किसी सूट में। दोस्तों, रूल टू में जैसे हमने देखा कि प्लेंटिफ के केस में कोर्ट जो है सेपरेट ट्रायल के ऑर्डर दे सकता है, उसी तरह रूल थ्री ए में अगर कोर्ट को लगता है कि जो डिफेंडेंट है वो ट्रायल को एम्बेरस या डिले कर सकता है, तो ऐसे केस में कोर्ट जो है सेपरेट ट्रायल के ऑर्डर दे देगा या फिर ऐसे ऑर्डर जो कोर्ट को सही लगे और इंटरेस्ट ऑफ जस्टिस में हो वो वैसे ऑर्डर दे सकता है। रूल फोर कहता है कि कोर्ट जो है एक या एक से ज़्यादा प्लेंटिफ के फेवर में रिलीफ ग्रांट कर सकता है अगर वो उनको एंटाइटल फाउंड करता है, और डिफेंडेंट के केस में वो एक या एक से ज़्यादा डिफेंडेंट के अगेंस्ट में जजमेंट दे सकता है according to their liabilities. Rule five बात करता है कि अगर बहुत सारे डिफेंडेंट हैं और जो प्लेंटिफ है उसने बहुत सारी रिलीफ क्लेम की है, तो ज़रूरी नहीं है कि हर डिफेंडेंट जो है वो हर रिलीफ के लिए लायबल हो। ऐसा भी हो सकता है कि जो डिफेंडेंट है वो सिर्फ कुछ ही रिलीफ के लिए लायबल होगा, जो बाकी रिलीफ होंगी वो उस पर एप्लीकेबल नहीं होंगी, डिफेंडेंट उसके लिए इंटरेस्टेड नहीं होगा। रूल सिक्स बात करता है कि किसी पार्टी ने, बहुत सारी पार्टीज़ जो है उन्होंने मिलके कॉन्ट्रैक्ट किया था, लेकिन अब उन्होंने ब्रीच कर दिया है, तो जो प्लेंटिफ है वो उन सबको एज अ पार्टी एक साथ ज्वाइन कर लेगा, सूट में एक साथ डिफेंडेंट बना लेगा और उन सब पे एक ही सूट फाइल कर देगा। रूल सेवन बात करता है कि अगर प्लेंटिफ को डाउट है कि यहाँ पे दो या दो से ज़्यादा डिफेंडेंट हैं और उसको ये समझ नहीं आ रहा है कि वो किससे इंटाइटल्ड है अपनी रिलीफ क्लेम करने के लिए, तो यहाँ पे जो प्लेंटिफ है वो दो या दो से ज़्यादा जो भी डिफेंडेंट है उनको एक ही सूट में पार्टी बना के उनके अगेंस्ट में केस फाइल कर सकता है, ये डिटरमाइन करने के लिए कि कौन सा डिफेंडेंट कितना लायबल है और किससे वो रिलीफ अपनी क्लेम कर सकता है। रूल एट बात करता है कि अगर न्यूमरस पर्सन है तो कोर्ट उनको परमिशन ग्रांट कर सकता है या फिर कोर्ट खुद ही डायरेक्शन दे देगा कि उनमें से कोई एक पर्सन या फिर एक से ज़्यादा पर्सन बाकी सबके बिहाफ में सूट जो फाइल कर सकते हैं या फिर उसको डिफेंड कर सकते हैं। इसी वजह से इस सूट को representative suit भी कहा जाता है। रूल एट एक इनेबलिंग प्रोविजन है। रूल एट का ऑब्जेक्ट है बहुत सारी प्रोसीडिंग्स जो कोर्ट के अंदर आती हैं एक ही कॉमन क्वेश्चन को लेकर उसको स्टॉप करना है ताकि जो और पार्टीज़ हैं उनको कोई हैरेसमेंट ना हो कि कभी किसी और से केस आ रहा है, कभी किसी से केस आ रहा है। तो ऐसी चीज़ों को स्टॉप करने के लिए और डिसीज़न को फैसिलिटेट करने के लिए ऑर्डिनरी प्रोसीजर को ना फॉलो करते हुए representative suit को फॉलो किया जाता है।
इस सूट में लिबरल इंटरप्रिटेशन फॉलो किया जाता है ताकि जो रूल 8 का ऑब्जेक्ट है उसको फुलफिल किया जा सके। अगर रूल 8 के अंदर सूट फाइल करना है तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि कॉमन इंटरेस्ट होना चाहिए पार्टी का। जो भी सब्जेक्ट मैटर है, उनकी जो कॉमन ग्रीवियंस है, वो सबको बेनिफिशियल होनी चाहिए, वो सबके लिए होनी चाहिए। रूल 8 की कुछ कंडीशंस हैं। पहली कंडीशन है कि पार्टीज़ मस्ट बी न्यूमरस, यानी पार्टीज़ का जो नंबर है वो एक से ज़्यादा होना चाहिए। कितना ज़्यादा होना चाहिए ये कहीं पे डिफाइन नहीं किया गया है, बस ज़्यादा होना चाहिए। दूसरी कंडीशन, पार्टीज़ का जो इंटरेस्ट है उस सूट में वो सेम होना चाहिए, यानी एक कॉमन इंटरेस्ट होना चाहिए सारी पार्टीज़ का उस सूट में। तीसरी कंडीशन है कि permission must have been granted और direction must have been given by the court, यानी पार्टीज़ को रिप्रेजेंटेटिव सूट फाइल करने के लिए या तो कोर्ट से परमिशन मिल गई हो या कोर्ट ने उन्हें खुद ही डायरेक्ट कर दिया हो कि वो एक रिप्रेजेंटेटिव सूट फाइल कर दें। और चौथी कंडीशन है कि notice must be issued to the parties, यानी जो भी पार्टीज़ होंगी उस सूट में सबको नोटिस जाएगा कि ये बंदा आपकी तरफ से एक रिप्रेजेंटेटिव सूट फाइल कर रहा है आपकी प्रॉब्लम को कोर्ट तक लाने के लिए। अगर सारी पार्टीज़ को नोटिस नहीं जाएगा तो फिर जो भी जजमेंट आएगा वो उन पार्टीज़ पे बाइंडिंग नहीं होगा अगर उनको नोटिस नहीं मिला होगा। ये सिर्फ उन्हीं लोगों पे जजमेंट बाइंडिंग होगा जिनको नोटिस मिल गया होगा। रूल 8 का सब रूल 3 बात करता है कि अगर कोई डिफेंडेंट या फिर जिसने सूट फाइल किया है वो उसको ऐसा लगता है कि जो सूट है वो प्रॉपर हैंड्स में नहीं है और जो उसका इंटरेस्ट है वो अफेक्ट हो सकता है, तो फिर वो कोर्ट में अप्लाई कर सकता है कि उसको भी एज अ पार्टी सूट में ऐड कर दिया जाए। तो कोर्ट यहाँ पे उसको एज अ को प्लेंटिफ या को डिफेंडेंट की तरह ऐड करेगी, उसको दूसरी जो ओरिजिनल पार्टी है उसको सब्सटीट्यूट नहीं करेगी। रूल 8 का सब रूल 4 कहता है कि रिप्रेजेंटेटिव सूट में कोई भी क्लेम जो होगा या कोई भी पार्ट होगा क्लेम का उसको अबेंडन नहीं किया जाएगा। और ऑर्डर 23 के रूल 1 का सब रूल 3 के अंदर कोई भी सूट जो है वो विड्रॉ नहीं किया जा सकता, ना ही कोई एग्रीमेंट किया जा सकता है, कॉम्प्रोमाइज़ या सेटिस्फेक्शन नहीं किया जा सकता ऑर्डर 23 के रूल 3 के अंदर, जब तक जो बाकी प्लेंटिफ्स हैं उनको ये नोटिस ना दे दिया जाए कि जो उनका सूट है वो एक रिप्रेजेंटेटिव सूट की तरह फाइल किया गया है। एग्रीमेंट या कॉम्प्रोमाइज़ भी अपनी मर्ज़ी से नहीं किया जा सकता। इसके, इसको करने के लिए भी ऑर्डर 23 रूल 3 बी में कहा है कि इसके लिए भी कोर्ट से परमिशन पहले लेनी होगी, उसके बाद ही आप अपना एग्रीमेंट या कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं। रिप्रेजेंटेटिव सूट में आई हुई डिक्री सब पार्टीज़ पे as a res judicata applicable होगी, लेकिन जिन लोगों को नोटिस नहीं मिला है रिप्रेजेंटेटिव सूट का उन लोगों पे जजमेंट बाइंडिंग नहीं होगा, इसीलिए ये डिक्री उन लोगों पे as a res judicata applicable नहीं होगी।
TN housing board versus TN Ganapathy के केस में हाउसिंग बोर्ड ने लो इनकम ग्रुप के एप्लीकेंट्स को रेसिडेंशियल बिल्डिंग अलॉट की। जब सेटलमेंट ऑफ प्राइस हो गया, उसके बाद भी उन्होंने एक्सेस डिमांड की, तो फिर अलॉटीज़ ने रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी में सूट फाइल किया और इस डिमांड को चैलेंज किया। तो हाई कोर्ट ने कहा कि ये suit as a representative capacity में मेंटेनेबल नहीं होगा, क्योंकि जो कॉज ऑफ एक्शन है यहाँ पे वो सेपरेट है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इवन दो उनके जो कॉजेज ऑफ एक्शन है वो सेपरेट भले ही हैं, लेकिन रूल एट में कहा गया है कि जो पार्टीज़ का इंटरेस्ट है वो कॉमन होना चाहिए, और इस केस में पार्टीज़ का जो इंटरेस्ट है वो एक सेम इंटरेस्ट है, एक कॉमन इंटरेस्ट है, इसीलिए ये सूट मेंटेनेबल होगा। रूल एट ए बात करता है कि अगर कोई पार्टी है वो किसी क्वेश्चन ऑफ लॉ में इंटरेस्टेड है तो कोर्ट जो है अलाउ कर सकता है उस पार्टी को उस प्रोसीडिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए या फिर अपना ओपिनियन रखने के लिए। रूल एट ए जो है इसमें कोर्ट की जो पावर है वो डिस्क्रिशनरी पावर है, इसीलिए चाहे कोई पार्टी इंटरेस्टेड ही क्यों ना हो, ये कोर्ट के ऊपर है कि वो उस पार्टी को अलाउ करेंगे या नहीं करेंगे। रूल नाइन बात करता है misjoinder and non joinder of parties के बारे में। रूल नाइन कहता है कि कोई भी सूट इस वजह से डिसमिस नहीं किया जाएगा क्योंकि इसमें नॉन जॉइंडर और मिसजॉइंडर ऑफ पार्टीज़ हैं। ना ही कोई डिक्री जो कि मेरिट पे बेस है उसको सेटिसाइड किया जाएगा सिर्फ इस वजह से क्योंकि यहाँ पे मिस मिस डिस्क्रिप्शन ऑफ डिफेंडेंट हो गया था। लेकिन ये रूल उस केस में अप्लाई नहीं किया जाएगा जिस केस में non joinder of necessary party हुआ है। अगर नेसेसरी पार्टी को ज्वाइन नहीं किया जाएगा केस में तो वहाँ पे ये वाला रूल एप्लीकेबल नहीं होगा। अगर कोई ऐसा पर्सन है जो कि इस डिक्री से अफेक्ट हो सकता है और उसको एज अ पार्टी ज्वाइन नहीं किया गया है उस सूट या अपील में, तो उस सूट या अपील को डिसमिस कर दिया जाएगा। लेकिन B Prabhakar Rao versus state of Andhra Pradesh के केस में कोर्ट ने कहा था कि अगर सारी पार्टीज़ जो हैं उनको ज्वाइन नहीं किया गया है या फिर कुछ पार्टी है जो उनको ज्वाइन कर दिया है और कुछ को नहीं किया है, लेकिन जिनको ज्वाइन नहीं किया है उनका इंटरेस्ट भी सेम है जिनको ज्वाइन किया गया है उनके जैसा, तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि दोनों के जो इंटरेस्ट हैं वो आइडेंटिकल हैं, तो इस तरह जो उनके सूट है वो अच्छी तरीके से रिप्रेजेंट किया गया है कोर्ट के सामने, तो फिर सूट को डिसमिस नहीं किया जाएगा सिर्फ इस वजह से कि वो पार्टीज ऐड नहीं हुई थी, क्योंकि जो उनके इश्यूज़ हैं उनको कोर्ट में अच्छी तरीके से रिप्रेजेंट कर दिया गया है और उस पर जजमेंट अब आ गया है।
रूल टेन बात करता है कि अगर रॉन्ग प्लेंटिफ के नाम से सूट फाइल हो गया हो तो, तो रूल टेन कहता है कि अगर रॉन्ग प्लेंटिफ के नाम से सूट फाइल हुआ है या फिर ऐसा कोई डाउट है कि जो प्लेंटिफ का नाम है वो राइट है या नहीं, तो ऐसी कंडीशन में कोर्ट जो है अगर वो सेटिस्फाइड होता है कि ये एक बोनाफाइड मिस्टेक है और ये ज़रूरी है डिटरमाइन करने के लिए रियल मैटर जो है डिस्प्यूट का उसके लिए, तो कोर्ट ऑर्डर कर सकता है उस पार्टी को सब्सटीट्यूट करने के लिए या फिर दूसरी पार्टी को ऐड करने के लिए एज अ प्लेंटिफ, या फिर कोई ऐसा ऑर्डर दे सकता है जो कोर्ट को सही लगे। रूल इलेवन बात करता है कोर्ट जो है वो कंडक्ट ऑफ सूट दे सकता है कि किस तरीके से जो सूट है वो कंडक्ट किया जाएगा। रूल ट्वेल्व बात करता है अपीयरेंस ऑफ वन और सेवरल प्लेंटिफ्स और डिफेंडेंट। अगर एक से ज़्यादा प्लेंटिफ हैं तो बाकी सारे प्लेंटिफ अपनी तरफ से ऑथराइज कर सकते हैं एक या एक से ज़्यादा प्लेंटिफ को अपीयर, प्लीड या एक्ट करने के लिए। उसी तरीके से एक या एक से ज़्यादा डिफेंडेंट हैं तो बाकी डिफेंडेंट एक या एक से ज़्यादा डिफेंडेंट को ऑथराइज कर सकते हैं अपनी तरफ से अपीयर, प्लीड या एक्ट करने को। ये अथॉरिटी जो है राइटिंग में होनी चाहिए, बाकी पार्टीज़ के द्वारा साइन की गई। रूल थर्टीन बात करता है objection as to non joinder और मिसजॉइंडर ऑफ पार्टीज़। अगर नॉन जॉइंडर या मिसजॉइंडर ऑफ पार्टीज़ के बेसिस पे कोई ऑब्जेक्शन लाना है तो ये अर्लीस्ट पॉसिबल अपॉर्चुनिटी जो हो उसी पे ये ऑब्जेक्शन रेज करना होगा और ये, अ, जो भी इश्यूज़ हैं उनके सेटल होने से पहले या उसी वक्त रेज हो जाने चाहिए, नहीं तो ऐसा माना जाएगा कि जो राइट टू ऑब्जेक्शन है उसको वेव कर दिया गया है। गाइज, आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो please like, share and subscribe.